आज हम देखेंगे session number 5 और इस session में हम क्या देखेंगे कि किसी भी user की data को कैसे collect करना है मतलब कि किसी भी information को आप कैसे collect करते हो एक जेगे पर और फिर उस information का use करके आप आगे उसको कहीं पर भी use कर सकते हैं example अगर किसी school में एड़िशन लेना है तो आप क्या करते हो online जाते हैं उस school की website पर और वो school आपसे कहता है कि अपना नाम बताईए आपकी age क्या है gender क्या है contact number आपसे कहता है fill करने के लिए और आपकी email id क्या है इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़े कि last आपने academic आपने किस school से की उस school का नाम बताईए इस school की distance कितनी थी आपके residence से ऐसा बहुत सारी question हो सकते हैं पर हम सारे question को यहाँ पर नहीं ले रहे हैं हम कुछ question को use करेंगे example के लिए और फिर आपको घर के लिए homework मिलेगा कि online जा रहे हैं आपको एक mobile लेना है या फिर आप Amazon पर विजिट कर रहे हैं तो first time जब आप जाते हो तो वहाँ पर आपको अपना नाम आपकी email id आपका contact number वो सारे आपको fill करने होते हैं और जब वो fill कर देते हैं तो उसके बाद में उनके पास data आपका store हो जाता है फिर आपन में ध्यान दिया होगा कि Amazon फिर आपके mobile पर message भीजना स्टार्ट करता है आपकी email id पर message भीजना स्टार्ट करता है कि यह discount हो रहा है वो discount इस वाले model पर यह discount हो रहा है आप बाइक खरीद लिजे आपकार खरीद लिजे इस पर इतना discount मिला है festival discount है different different सारे चीजे तो वह कैसे यह भीज पा रहा है Amazon हुआ या कोई भी चीज कैसे भीज पा रहे है आपके पास यह message आपने तो उनको email id नहीं दिये तो इसी तरह से क्योंकि आपने जो first time visit किया था उनकी website पर तो आपने अपनी information feed कर दी ती तो हम इसी को आज python पर बनाएंगे तो कैसे बनाना है तो यह example ह हमारा है session no.5 में हम सीख रहे है कि किसी भी data को कैसे हम collect करके रखते हैं तक कि further उसका हम कहीं use कर पाएं तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि user data हमें लेना है यहाँ पर name हमने उनको यहाँ पर prompt दिया हुआ है कि tag लगा कि दिया हुआ है कि name यहाँ पर है तो यह वाले जो block में आपको name fill करना है h वाले block में h fill करना है gender contact और mail id जहाँ जहाँ पर भी है यहाँ आपको उसके according gender contact और mail id आपको feed करनी है तो हम इसको आपको करके दिखाते हैं पहले चलते हैं पाई चार्ड पर तो यह project हमारा पहले से बना हुआ है और यह इसकी coding है बहुत बड़ी coding नहीं है simple coding है उसको बार-बार repeat किया गया है तो बड़ा simple सा है हम भी समझा देंगे इसका core concept क्या है तो हम इसको run करके एक बार पहले देख लेते हैं तो right click किया और हमने run पर click कर दिया तो आप देख रहे हो जो आपका output window है वहाँ पर यह what is your name सबसे पहले इसने कहा program ने या जो भी code आपने बना रखा है इसने सबसे पहले आपसे यह बुला या customer से यह बुला कि what is your name आप किसी भी website पर enter कर रहे हो उससे पहले कह रहा what is your name तो जो name होगा वो customer यहाँ पर feed करेगा चलो मेरा नाम यहाँ पर सचीन है मैं यहाँ पर अपना नाम feed करना हूँ my name is सचीन and enter कर दिया जैसे हम enter करेंगे यहाँ पर यह कह रहा है आपसे hello सचीन how are you उसने में response कर दिया हमको तो response कर दिया बहुत अच्छी बात है चलो एक बार और क्या करते हैं एक बार और attempt करते हैं कह रहा है age बताईए तो मेरे age 25 हम यहाँ पर age कर दिते हैं your age is 25 nice what is your gender तो कह रहा है gender बताईए तो मेरा है male हम mb simple लिख सकते हैं यह कह रहा you are male very good what is your mobile number चलो mobile number भी हम अपना यहाँ पर टाइप करते हैं जो अरिजनल वाला टाइप करते हैं right 9560672813 तो हम इसको जैसे enter करेंगे यहाँ पर यह कह रहा है okay now your number is this जो हमने number टाइप किया है वो and what is your mail id चलो mail id भी इनको बता देते हैं कि mail id क्या है तो यह मेरी mail id है एंटर किया तो okay now your mail id is this and what is your company name तो कह रहा है किस company में काम करते हैं तो हम चलो xyz हमने बोला कि हम किस company में काम करते हैं your experience in year year saal में अपना year में अपना experience बताई चलो मैं बोलता हूं 15 year का experience है और यह आप से कह रहा वाट्ट is your salary बताईए आपकी salary क्या है तो salary चलो में करता हूं 80,000 and enter करते हैं तो यह आपसे कह रहा है what is your job title हो जो टाइतल भी बताना पड़ेगा तो हम C a h कर देते हैं एच का मतलब होता है, Center Academic Head, एंटर किया, तो जैसे हमने एंटर किया, यहां पर आप देखोगे, जो भी हमने data feed किया था, वो सारा data मेरा collect होकर यहां पर आ गया है, देखिए, ओपर सबसे पहले मेरा नाम था, तो यहां पर सबसे पहले मेरा नाम store हो गया है, उसके बाद मेरी age था, gender था, age 25, gender male, उसके बाद मेरा mobile number, mobile number save हो गया, mail ID, मेरी mail ID भी save हो रही है, XYZ company का नाम था, उस company का नाम save हो गया, 15 years का experience था, 80,000 celebrity और CAH मेरी job data था, तो यह देखिए, मैंने सारा का सारे data यहां पर store कर लिया, अब यह data जब store होगा, तो इस data से हम कुछ भी गर सकते हैं, जैसे हम employee का नाम पता चल गया, उसकी age का पता लग गया वो, उसका gender क्या email पी मेरा पता लग रहा है, contact number, mail ID, तो for future हम कभी भी उसका use कर सकते हैं, ऐसे आप कुछ भी बना सकते हो, किसी company में कोई interview चल ले हैं, तो online interview हम conduct करा सकते हैं, इसी type से अपना program बना कर गया है, तो हम यह आज बनाना सीखेंगे, तो इसको बनाने के लिए, आपको सबसे पहले, क्या पता होना चाहिए, इससे पहले के session में हमने आपको बता रखा है, कि list क्या होता है, हम यहाँ पर list का use करेंगी, देखेंगे, यह sign जो देख रहे हैं, यह जो square bracket लगा हुआ है, यह हमने list create की है, और list create करने के बाद में इसको एक variable के अंदर save कर लिया है, तो अब हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पर बस question पूछते जा रहे हैं, question पूछते जा रहे हैं, question पूछते जा रहे हैं, तो अब हम simple सा game बनाएंगे, बड़ा simple सा, और फिर आप लोग इस पर practical करना और अच्छा game बनाना, ठीक है, हम इसका core concept समझने की कोशिश करते हैं, तो हम सबसे पहले चलते हैं, एक नई file create करेंगे, new file पर आना है, python file लेना याद रखना, और यहाँ पर बूलेंगे data collection, या फिर आप अपने according कुछ और नाम भी दे सकते हो, whatever you want to give the name of your project, you are free, okay, because this is your project, यहाँ से कट कर लेते हैं, क्योंकि नहीं भी जरूरत है ने, and इसको भी, yes, चल, सबसे पहले हमें क्या करना है, वो हम समझा देते हैं, इससे पहले के session में मेरा जो list वाला session था, वो भी हम जल्दी upload कर देंगे, आप लोगों को, उस session में हमने अच्छे से समझाया कि list क्या होता है, list को complete list पे ओवर किया है, पर थोड़ा सा आज यहाँ पर overview देते हैं, list क्या होता है, list एक type का variable का type है, जिसमें हम एक से ज़्यादा data को store कर सकते हैं, right, जैसे हमने एक variable बनाया data नाम से, या फिर एक variable बनाया name नाम से, right, और यह variable जो बना तो इसमें हम names store करेंगे, तो हमने ऐसे हम दिख दिया, यह मेरा string में नाम है, इसलिए मेरा, हमने यह double quote लगा दिया, right, तो इसके अंदर एक ही नाम store हुआ है, क्योंकि यह variable है, क्या है, यह variable है, इसलिए किसी भी variable में एक ही element को हम store कर सकते हैं, single element, लाइक चलो दूसरा कुछ करते हैं, चलो मेरी age नाम का एक variable बनाते हैं, इसमें हम अपनी age को store करते हैं, 25, तो यह देखिए, यह number है, इसलिए हमने यह double, यहाँ पर inverted comma नहीं लगाया है, यहाँ पर देखिए 25 number है, यहाँ पर नहीं लगाया है, string जब भी आपको word लिखते हैं, जैसी यह नाम लिखा है, तो आपको यह double comma लगाना होता है, ठीक है, एक variable में एक ही value store होगी, जैसे है 25 एक value है, तो यह age के अंदर store हो जाएगी, यहाँ पर जैसे सचीन एक value है, यह इस name के अंदर store हो जाएगा, लेकिन अब हम क्या करने वाले हैं इस बार एक बार चेक कर लेते हैं चलो प्रिंट करा लेते हैं और यहां पर लिखते हैं किसको प्रिंट करना चलो बताओ नेम की अंदर क्या है यह नेम में हमने क्या स्टोर किया है यह देखना चाहते हैं तो हम इसको एक बार रन करके देख लेंगे, and answer यहां पर आना चाहिए, name के अंदर search in store है, answer अभी आया नहीं है, so we have to wait, yes, अभी यह आ गया, देखिए, हमने यहां पर print कर आया है name, यह क्योंकि variable है, variable नहीं output में आता है, variable के अंदर जो value रखी होती है, output में हमें सब वही मिलता है, right, तो variable तो यह था, लेकिन इसके अंदर क्या आपनी store किया है, इस name को, तो यह name आ गया, right, पर हम यहां पर इस बार name नहीं store करेंगे, हम चाहते हैं, जो यह print कर रहा है, यह बताओ age, age नाम का variable जो है, उसको print करो, output में देखेंगे 25 आगया, तो 25 एक value थी, जो age के अंदर रखी होई थी, तो यह आगया यहां पर, अभी तक हमने यह देखा, कि तो variable बना रहे थे, इसलिए एक एक value आ रही थी, right, पर इससे पहले जब हमने प्रोग्राम दिखा था, तो उसमें last में क्या होता है, जितना भी data हमने दिया था, वो सारा collect होता है, collected form में, क्योंकि यह variable इसमें एक ही value store होती है, तो अब हमें कुछ ऐसी चीज चाहिए, एक बड़ा सा कटोरा चाहिए, जैसे घर में कटोरी थोड़ी से सबजी आती है, एक बड़ा सा कटोरा चाहिए, जिसमें आलू भी आ जाए, प्याज से समझ सकते हैं, एक बड़ा container बनाने जा रहे हैं, तो अब हम इसको delete कर देते हैं, चलो, नाम सेम रखते हैं, पर यहाँ पर हम क्या करते हैं, जब हम list बनाएंगे, तो square bracket को use करते हैं, यह याद रखना है आपको, इसको हम चलो, सबको delete कर देते हैं, confusion होगा आपको, हम एक list create करेंगे, जिसका नाम होगा name, और list का benefit यह होता है, कि उसके अंदर हम एक से ज़्यादा value को store कर सकते हैं, ठीक है, चलो, करते हैं, इस बार हम करेंगे, एक नाम यह है, common लगाएंगे, फिर एक नाम होगा, कमल लगाने के बात में एक नाम लिख देते हैं, कपिल, common लगाएंगे, एक नाम यहां लिखेंगे, यहां करीद मिस्टेक हो रहे हैं, इस जिगे आपने भी, इसको close नहीं किया है, कमल लगाएंगे, एक नाम और रखेंगे यहां पर, रजनीज, ऐसे करके, एक 100, 800, जिदने भी नाम रखने हैं, नीचे चलते हैं, चलो, प्रिंट करते हैं, किसको करना है, नेम को, आउटपुट में देखते हैं, क्या आ रहा है, देखें, यहां पर आगया सचिन, कप्पिल और रजनीज, तो इस कंटेनर में एक नाम नहीं है, एक से ज़्यादा नाम है, आपको बस यही करना है, हम आज इसी का यूज़ करने वादे हैं, लिस्ट का, तो लिस्ट कैसे बनती है, लिस्ट आपको हमने बताया, कोई भी नाम रखें लिस्ट का, जो भी नाम रख सकते हैं, equal to, और square bracket लगाए, इस square bracket के अंदर आपको जो भी value रखनी वह आप रख सकते हैं, तो चलते हैं, अब हम प्रोग्राम को स्टार्ट करते हैं, हम data collection जो करना चाहते हैं, क्योंकि हमारे पास एक से ज्यादा data आने वाला है, इसलिए हमें list बनानी पड़ेगी, right, तो अब हमने list बनाया, list का नाम हमें रख सकते हैं, data list, data list इसका हमने नाम रख दिया, equal to लगाया, और square bracket यहां लगा दिया, तो मेरी जो list अभी बनी हुई है, उस list के अं इसलिए नाम रख सकते हैं, हमने खाली इसलिए बनाई है, क्योंकि जब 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 अपनी value डालेगा, जैसे नाम या age, तो जब जो भी नाम डालेगा, हमें नहीं पता कौन सा customer है, लेकिन जो customer होगा, वो तो अपना नाम सही से लिखेगा, अपनी age, ठीक है, तो उसको लेकिन जो भी लिखेगा, वो हम इसके अंदर फिल करते जाएंगे, इसलिए हमने इसको खाली बनाया है, एंटर करेंगे, अब हम यहां से user से input लेना चाहते हैं, तो हम input हम पहले भी पढ़ चुके हैं, तो हम यह input function का use करेंगे, और यहां पर double code के अंदर हम लिखेंगे, what is is your name, और question mark लगा सकते हैं, कि space भी दे सकते हैं, तो हम किसी से उसका नाम पूछ रहे हैं, very good, हम ज़रा right click करते हैं, और देखते हैं कि हमारे output में क्या आएगा, तो output में यह list नहीं आ रहा है, क्योंकि यह तो हमने print कराया है, यह input, जैसी program यहां पर आएगा, program यही पर लटक जाएगा, input जहां पर भी हम यूज करते हैं, program यह हैंग हो जाता है, तब तक हैंग होगा, जब तक उसका answer नहीं आप कर दोगे, right, तो अब यह program आगे तभी बढ़ेगा, जब इसका आप answer कर दोगे, तो for suppose कुछ भी नाम यहां पर type के और enter कर दिया, तो यह जो नाम है ना, कि क्या नाम save हुआ है, तो हम यह प्रिंट करा सकते हैं, name, देखते हैं, run किया फिर से, इस बार नाम पूछ रहा है, हम बोलेंगे मेरा नाम है xyz, जैसे enter करेंगे, यह देखिए यहां पर xyz प्रिंट हो गया है, और हम यहां लिख भी सकते हैं, क्या, हम यहां लिख सकते हैं your name is is, और जो भी name है, हम यहां पर colon लगा रहे हैं, और this, तो अब देखना क्या होने वाला है, यहां पर कुछ मिस्टेक हो रही है, कह रहा है, invalid syntax, perhaps you provide a comma, yes, हम ने यहां पर comma use नहीं किया है, तो अब हम यहां पर आते हैं, what is your name, इस बार हम गुलेंगे nyn, यह मेरा नाम है, enter करेंगे, तीदो को कह रहा है, your name is nyn, ठीक है, तो मेरा एक यह बनीए, अब यहां पर आप देख रहे हो, कि यह double quote में लिखा हुआ है, इतना area, और यह double quote में नहीं लिखा है, तो वो इस लि variable में आ किया रहा है, जो भी customer feed करेगा, उसकी value यहां पर आ रही है, क्या feed करेगा, उसको हमने बता रखा है, what is your name, तो customer सामने वाले को पता लगेगा, अच्छा, अपना नाम टाइप करना है, very good, यहां पर देखिए, क्योंकि इसकी value को हमने store किया हुआ, इस variable में, तो variable को अबी हम double quote के अंदर नहीं लिखते हैं, right, हम double quote के अंदर किसको लिखते हैं, जो हमारा string होता है, जो हमारा character या word होते हैं, जो हमारे, सीधे simple से, ठीक है, तो अब हमारा यह हो गया, कि हमने यहां पर नाम ले लिया, और नाम हमारा इसमें save हो गया, तो अब हम क्या करेंगे, अब हम simple एक काम करेंगे, उससे कहेंगे your name is this, और इस name को हम इस list के अंदर save करेंगे, तो कैसे करते हैं, किसी भी list के अंदर कोई value हमें store करनी होती है, तो हम क्या करते हैं, उस list का नाम लिखते हैं, data list, dot लगाएंगे, और यहां पर एक option आएगा, जब भी list variable जो हमने बनाया है, उस list variable के आगे, जैसे हम dot लगाएंगे, यह सारे option आपको मिलेंगे, आपको पहला ही option यूज़ करना, append append का मतलब होता है, जोड़ना, ठीक है, तो हम क्या जोड़ना, इसको add करना, जोड़ना या add करना, तो क्या add करेंगे, तो हम इसमें add करेंगे name नाम का जो variable है, उसको right, तो यह name नाम का variable कहा पर है, यह देखिए, यहाँ पर, तो जब भी program start होगा, यह सबसे पहले नाम पूछेगा, नाम उसका, एक तो वह यह print करके बता देगा, कि आपका यह नाम है, और उस नाम का variable यह क्या करेगा, इस list में add कर देगा, किस list में, data list में, data list कौन सी है, यह बीचे आ करके print कराएंगे, हम print हमेशा यूज़ करते है, जब हमें देखना होता है, किसी के अंदर क्या है, तो हम print इसको कराएंगे data list, data list हमारी एक list का नाम है, हम इसको print कराना चाहते है, देखना चाहते है, इसके अंदर क्या है, run करेंगे, थोड़ा सा wait करेंगे, तो देखिए ये square bracket आ रहा है इसके अंदर इसने ये नाम add कर दिया तो अभी तो ये खाली थी लेकिन अब ये इसके अंदर एक नाम add हो गया तो बस simple सा यही एक फंड़ा और इसी फंड़े को आप क्या करोगे इसी rule को copy paste करते जाओ गया तो यह तो हमने नाम पूछा है ना चलो अब हम पूछने वाले हैं कि उसकी age क्या है तो हम copy paste कर लेखते हैं या फिर पहले हम आपको एक लाइन और करके दिखाते हैं तो यहां पर हमारे पास में क्या क्या है हम ज्यादा बड़ा प्रोग्राम नहीं बनाएंगे नेम के बाद एज है तो अब हम यहां पर input फिर से ले रहे हैं क्योंकि हम जब भी customer से कोई चीज value लेना चाहते हैं तो ह हम ने बोला input और उससे question यह देना प्चाते हैं कि what is कि यू अ एज कि सेमी कॉलन question जैसे वो age पूछ रहे हैं यह कब आएगा जब नाम पूछ लेंगे हम नाम feed कर देंगे उसके बाद अगला question उससे यह पूछा जाएगा और वहीं program hang हो जाएगा कब तक जब तक हम age नहीं लिखेंगे तो जैसी हम age लिखेंगे हम चाहते हैं वो age हम store कर ले एज नाम का हमें एगप variable बना देंगा और इसमने store जैसे store करेंगे तो हम आपको बता देंगे प्रिंट कराईगे क्या कि इस को बार्स सी की प्रिंट कर दो और बो लो your name देंकिजी के बूलो your age इस बाल तो हम age ले रहे हैं और क्या print कराना नाम नहीं print कराना उसने जो type किया वो age होगी तो age यह प्रिंट हो जाए तो हम यहां लिख देंगे age बस इतना सा change करना और जैसे print हो गया इसको list में भी आड़ करना पड़ेगा इसमें तो हम इसको इसको बोलेगे data list.append, append कर दो, list में add कर दो, किसको कर दो, add इसको कर दो, age और age में जो भी value आ रहे है इसको list में add कर दो, उसके बाद print भी कर दो rajoutez इस print हम यहाँ use नहीं करना चाहते हैं, इस print को हम control x करते हैं, नीचे add कर्ना चाहते हैं ठीक है कि पहले यह वाला नाम एड हो जाए पहले यहां पर देखिए पहले यह पूछेगा नाम बताएगा नाम यहाएगा नाम इसको एड कर देगा है फिर यह एज पूछ रहा है आपसे एज यहां पर आएगा और यह एज को भी अपेंड कर देगा इसमें ठीक है और जैसी लास्ट में यह डेटा लिस्ट को प्रिंट कराएगा बोलेगा बताओ डेटा लिस्ट तुम्हारे पास क्या है चेक करते हैं देखे जब से पहले ही पूछ रहा है what is your name तो यहां पर हमने कोई भी name डाल दिया enter जैसी करेगे नेक्स हमसे पूछेगा what is your age क्योंकि प्रोग्राम आप यहां पर आके hang orize जीगे ठीक है यह input function जहां पर भी लगेगा प्रोग्राम यहां पर आके रुख जाएगा जब तक उसमें आपको entry नहीं करोगे तो age कह रहा है जो भी यह age डालिए enter करिए जैसे क्योंकि इसके बाद आप प्रोग्राम में कुछ नहीं code सीधा last में यहां मिलेगा और यह क्या कर रहा है प्रिंट कर देगा कि इसको data list को तो data list के पास में एक तो नाम और age दो चीज़ा add होगे देखिए दो चीज़ा add कर तो आप बहुत ही उमदा तरीके से खेल रहे हैं आप 5 करोण तो नहीं जीतेंगे लेकिन आप python चलाना जरूर सीख जाएंगे तो अभी next आगे बढ़ते है हमारे पास और भी option थे जैसे age के बाद gender contact और मेली तीन चीज़े और हमें तूछनी हैं तो इस बार हम जल्दी से copy paste करते हैं सबसे पहले हम इतनी चीज़ copy paste करें control c आप लोग type करना यह याद रखना क्योंकि आप लोगों को सीखना है जब हमने सीखा था मैंने सीखा था तो मैंने भी type किया था एक एक line में type करता था ठीक है पर मैं आप सीख चुका हूँ इसलिए आप सीख रहे हो आपको भी एक line type करनी है तो यहाँ पर इस बार हम क्या बोलेंगे gender तो gender पूछना है उसससे gender में save कर देंगे what is your gender जैसे वो बताएगा gender हम यहाँ पर print कर देंगे gender में जो भी value आई होगी और उसके बाद append भी तो हम gender को ही करेंगे मतलब इस list में इसको जोड़ना भी तो है last में राइट अभी तो data इसको collect करके मिया रख पाएंगे यह तो कर रहे हैं फिर हम इसको copy कर लेते हैं एंटर करते हैं और कंट्रोल भी इस बार contact number में पूछना है तो contact number पूछना है तो हम बोलेंगे what is your mobile number जब यह mobile number फीड करेगा तो mobile number यहाँ store हो जाएगा तो हम यहाँ बोल देंगे contact जैसे contact आ गया तो यह क्या contact उसने फीड किया उसको पता तो लगना चाहिए तो उस contact को प्रिंट करा देंगे ठीक है प्रिंट कराने के बाद में वो contact हमें जोडना भी तो है इस list में तो हम यहाँ पर contact को add भी कर देंगे अब हम इसको run करके देख लेते हैं थोड़ा सा wait कर यह थोड़ा सा wait करना पड़ेगा and यह आ गया कुछ भी यहाँ पर हम जल्दी से आपको दिखाते हैं जो भी हमने यहाँ पर feed किया तेकि last में यह हमें सब बता रहा है कि हमने क्या-क्या feed किया लेकिन अभी एक चीज और बस थोड़ी देर आपको और बैठना पड़ेगा mail id तो हम last में इससे mail id भी पूछना चाहते हैं हम पूछना चाहते हैं बताओ mail id क्या है तो mail id होगी तो mail में इस सेव होगी तो हमने variable भी mail नाम का बना दे वाट इस तो पूछ नहीं रहे हैं बोले mail id पूछ रहे हैं तो बत लिस्ट किया राइट तो अब हम क्या करना चाहते हैं इसमें हम देखना चाहते हैं चलो अब अच्छे सी इसको चेक कर लेते हैं तो नाम बताएंगे हम बोलेंगे राजेस my name is राजेस enter करेंगे ये कह रहा है what is your age तो age बोलते हैं राजेस की 35 and ये कह रहा वाट is your gender हम बोले तो यहां पर यह देखिए पूरा का पूरा डेटा इसमें स्टोर कर दिया है जैसे आपने फीट किया है पर यह थोड़ा सा हमारा काम आते हैं कि यह जो लाइन रखट頭 हमकी 정도 ऑफ दिया हुआ है कुछ गड़बड हुआ, Ctrl C, उपर आईए, Ctrl V, और इस बार ये प्रिंट क्या करेगा, डवल गोड के अंदर ये डैज लाइन करेगा, फिक है, और ये ही डैज लाइन हमें, इसके नीचे भी प्रिंट कराना है, यहां पर, तो हमने इसलिए ऐसा किया है, ताकि ये लाइन जो है, ऐसा ना दिखाए दे, कि इसी में मिक्स हो गई है, ये अलग से हैलाइट हो, इस बार हम देख लेते हैं फिर से, हम जल्दी से फीड करते हैं, उटा सीधा कोई भी डेटा, और जैसे वो ये देखिए, ये इस इसको बोलो, डबल कोट लगाया, और इसके अंदर लिखेंगे, कौमा लगा देगे, अब ये थोड़ा सा और अच्छा हो जाएगा देखने में, अब डारेट ये वेल्यू नहीं आएगी, अब जो भी होगा, वो बता देगा, देखिए, ये बुलना है, क्या डेटा है, वो ये, सिंपल, ये थोड़ी लाइन छोटी पड़ रहे है, आप इनको बड़ा कर सकते हो, ये तो आपको हिट एंड ट्राइ, हिट एंड ट्राइ, हिट एंड ट्राइ, हिट एंड ट्राइ, ये करना पड़ेगा, ठीक है, तो ये और अच्छा बन जाएगा, तो हम यहाँ पर, स्टार्ट में आकर करें, हम थोड़ा से इसको और लुकिंग वाइज अच्छा बना सकते, एंटर करेंगे, उपर, यहाँ पर भी हम ऐसा प्रिंट कर लेंगे, कंट्रोल सी, कंट्रोल भी करना है, और यहाँ पर यह ऐसा प्रिंट नहीं करेंगे, हम सबसे पहले प्रिंट कराएंगे, जैसे गेम स्टार्ट होगा, हम प्रिंट कराएंगे, कुछ भी करा सकते हैं, जैसे, क्या बोल देंगे, एड्मिशन फॉर्म अगर है, तो चलो हम एड्मिशन फॉर्म बता देते हैं, और फिर जिलाएंगे, आप मैंने जल्दी में यह किया है, आप इसकी जगे कुछ और कर सकते हो, तो यह एड्मिशन फॉर्म है, ठीक है, तो अब जब हमारा, तो सबसे पहले एड्मिशन फॉर्म आएगा, आप चाहो तो स्कूल का नाम भी आइड कर सकते हो, ठीक है, तो एड्मिशन फॉर्म में सबसे पहले वो आप से कह रहा है, वाट इस यूर नेम, चलो फीड करो, तो बोलो भाई, इसमें कौन रूब नाम है, ठीक, फिर यह, य फί Keys, यह, छिए फिल यौर नविटिए य इसितो में इस और फॉट कह लूल, प्रॉट प्रॉमिटिए एफ न. यूब गर्ट अ. दो तॉ फिल यूरिव आन्मिटिएन Lexu Fnoise, त तो अब जब आप इसको run करोगे तो आप देखोगे कि सबसे पहले वो यही आप से पूछ रहा है या बता रहा है प्लीज फिल योर इन्फो इन दा इस्कूल एडमिशन फॉर्म आप इसकी जगे और अच्छी लाइन बना सकते हैं मेरी लाइन घटिया सी है अच्छी नहीं ल बुलेंगे mail है फिलेंगे what is your mobile number कुछ भी mobile number हमने डाला और फिर बुलेंगे mail id हमने चलो add direct कुछ भी करती है जन्दी से चेक करने के लिए जाए add direct gmail.com जैसे एंटर करोगे तो यह direct आपके entry customer data is this तो यह बहुती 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 easy form है बहुती easy तरीके से data collect किया गया है थोड़ा सा इसको और अच्छा अगर बनाना है तो बना सकते हैं कैसे direct आपको यह data list दे रहा है हम चाहते हैं data list जब हम इंटर करेंगे last मे तो यह wait कराए तो अगर ऐसा कराना है तो आपको थोड़ सा अपको help लेना पड़ेगा किसका एक a module import करना पड़ेगा इसको करेंगे import time हमें time को import करना पड़ेगा जब यह time import हो जाएगा तो हम उसका use करेंगे यहाँपर यहां पर क्या हम यूज करेंगे तो हम बोलेंगे time.sleep time.sleep हम करते हैं कि उतना interval time देते हैं यह डायेक्ट टारा ना जैसी यह data field हो गया mail id फिल कर जैसे इंटर किया वो direct work दिखा रहा है कि आपका data ही है हम चाहते हैं थोड़ा सा यहां पर और attractive तरीके से बनाएं यह phone रुकेंगे तब तक यह क्या यहां पर आएगा screen में first print करेंगे क्या print करेंगा यह print करेंगा प्लीज wait यह और dot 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 ऐसा कर देंगे थोड़ा सा और अच्छा लगेगा चला देख लेते हैं कि ऐसा करने से program हमारा कहां कुछ आ रहा है यहां पर हम नाम लिखना चाहते हैं इस बार हम गौरी एक नया नाम लेते हैं गौरी की age कर दो 19 year and what is your gender mail what is your mobile number तो mobile number जो भी होगा यहां पर feed किया जाएगा what is your mail id तो यहां पर xyz जो भी mail id यहां डाल दी है जैसे एंटर करेंगे यह देखिए आप यहां पर wait करा रहा है यह wait कराने के बाद में यह देखिए आप data तो यह थोड़ा सा time और बढ़ा देते हैं जैसे यह दो हैं हम यहां 5 seconds करते हैं 5 seconds तक ही क्या करेंगा वेट कराएगा थोड़ा से इस बार जल्दी आपको दिखाएंगे तो finally यह हमारा प्रोग्राम है और इस प्रोग्राम में बस repeat हुआ है क्या repeat हुआ है हमने बार बार input लिया है customer से और उससे question क्या हुआ है जो भी question करेंगा वो इस variable में save हो जाएगा तो जिस type का question उसी type का variable हमने बनाया है ताकि समझने में आसानी हो जैसे यहां पर आप देखो कि नाम पूछ रहा है तो name नाम का एक बनाया है सेम चीज़े एक पूछ रहा तो age नाम का gender पूछेगा gender नाम से फिर जो भी उसने feed किया है हम बोलेंगे कि आपने यह feed किया जैसे नाम तो your name is this your age is this ठीक है और उसको so to कर देंगे साथ में एक काम और करेंगे कि जो भी उसने feed किया है उस value को हम store कर लेंगे कहां पर अपने variable में लिस्ट के अंदर और जब लिस्ट के अंदर सारे question हो जाएंगे तो last में हम उसको थोड़ा सा time ले करके हम उसमें list को print कर देंगे कि list में इतनी value आ गई है फिर इस value का use करके हम कुछ भी कर सकते हैं तो यह हमारा एक project था आप लोग इसको करिए अब आपको एक काम करना है हम आप इसको यूज करके अपनी तरफ से इसको और enhance करेंगे और आप ऐसा अगर कर सकते हो तो ज़रूर करो आप एक interview admission form बनाओ sorry interview form कि online ही किसी का interview हो जाए तो एक company में एक employee एक company में जब जाता है interview देने के लिए तो उससे क्या-क्या question होते हैं ठीक है वो बैट के आपको देख क्या-क्या question तो कम से कम 10 question उससे पूछिए और interview में जो भी उसको form जो भी answer वो करेगा उसको आप feed करिए, store करिए अपने list के अंदर, चलो मिलेंगे अगले session में, thank you, tata bye bye